नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? Very good morning to all of you. दोस्तों आज के इस सेशन के अंदर हम बात करने वाले हैं Pavement Materials के बारे में। highway engineering के अंदर जो हम pavement बनाते हैं उनके मटेरियल्स के बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर के अंदर। दोस्तों अब तक हम बात कर चुके हैं highway engineering के अंदर ज्योमेट्रिक डिजाइन की, जो जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है highway engineering के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें, या ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में सबसे पहले highway और highway के अंदर जो है वो ज्योमेट्रिक डिजाइन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो हम पढ़ चुके हैं। और उससे रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, चाहे वो एसएसडी से रिलेटेड हो, ओएसडी से रिलेटेड हो, फिर उसके बाद हमने बात की थी सुपर एलिवेशन से, और जो भी हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस थे वो हम कर चुके थे। साथ ही साथ में वर्टिकल अलाइनमेंट की हमने बात की थी, जहां पर हमने समिट कर्व, वैली कर्व इनकी बात की थी। तो इनसे रिलेटेड भी जितने भी क्वेश्चंस कैसे पॉसिबल हैं वो हमने क्लास के अंदर ही कर लिए थे, और कल के यूट्यूब सेशन के अंदर भी हमने इससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं किए थे। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों इसी टॉपिक के ऊपर, हमारा highway engineering है, इसके अंदर Pavement Material. हाँ जी, सभी को good morning, good morning everyone. दोस्तों हम पढ़ रहे हैं Unacademy पर, और जैसा कि आप सभी को पता है Unacademy is India's largest online learning platform, जहां पर आप तैयारी कर सकते हैं अपने ड्रीम एग्जाम की। और इसके लिए आपको Unacademy ऐप इंस्टॉल करनी है। ऐप इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों वहां पे आपसे आपका गोल पूछा जाएगा, आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं वो आप अपना गोल सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक कर सकते हैं अगर आप सब्सक्रिप्शन मॉडल पर पढ़ना चाहते हैं Unacademy के। अगर आप पढ़ना चाहते हैं Unacademy की स्पेशल क्लासेस जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, तो ट्राई Unacademy फॉर फ्री पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपसे एक इनवाइट कोड पूछा जाएगा। अगर आप ट्राई Unacademy फॉर फ्री पे क्लिक करते हैं तो इनवाइट कोड Sandeep double one use करना है। अगर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी होगी कि कितने ड्यूरेशन के लिए सब्सक्रिप्शन चाहिए आपको, तो वो ड्यूरेशन सेलेक्ट करेंगे। ड्यूरेशन डिपेंड करती है आप कितने समय तक तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम्स देंगे, एक साल दो साल, कितने समय तक, तो वो ड्यूरेशन सेलेक्ट करें। उसके बाद ऐड ए रेफरल कोड के अंदर आपको यूज़ करना है संदीप डबल वन, जिससे कि आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलेगा Unacademy प्लेटफॉर्म पर थ्रू आउट that category. आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास आप देख सकते हैं। हाँ जी, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को नमस्कार। सॉइल मैकेनिक्स जो है ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, तीन चैप्टर्स जो हैं उसके अंदर बचे हैं, और ये चल रहा है Unacademy के SSC JE and state AE exam category के अंदर। दोपहर को बारह बजे इसकी क्लास होती है। अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे, Pavement Material की बात करें तो कुछ कुछ बातें हैं जो थियोरेटिकल हैं या फिर ज्ञान की बातें हैं जो आपको वैसे भी पता होंगी, लेकिन इंजीनियरिंग एस्पेक्ट से जो इंपॉर्टेंट होगी वो मैं आपको बताता चलूंगा। अब अगर आपको highway बनाना है <clears throat> तो highway के अंदर highway अगर आपको बनाना है तो highway के अंदर जो मटेरियल्स यूज करने हैं वो अलग-अलग टाइप के कॉम्बिनेशन होंगे। मटेरियल जो है highway का अलग-अलग टाइप के कॉम्बिनेशन होंगे। जैसे कि अगर आप बात करें, आप उसके अंदर बिटुमिन यूज़ कर रहे हैं, सॉइल यूज़ कर रहे हैं, ग्रेवल यूज़ कर रहे हैं, तो कॉम्बिनेशन ऑफ मटेरियल्स आप यूज़ कर रहे हैं। तो Pavement Materials जो हैं वो क्या है, they are a conglomeration of materials. These material, their associated properties and their interaction determine the properties of the resultant pavement. जो भी pavement बना रहे हैं, जो भी आप जिस सरफेस के ऊपर चलने वाले हैं, वो pavement अगर हम बना रहे हैं तो उसके अंदर हर एक मटेरियल इंडिविजुअली और सब एक साथ मिलके, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे कि उस pavement की क्वालिटी जो है वो कैसे बनने वाली है। तो सिर्फ इतना ही पॉसि-, इतना ही ज़रूरी नहीं है कि हर एक इंडिविजुअल, जैसे कंक्रीट के केस में हम बात करते हैं ना कि सीमेंट की क्वालिटी अच्छी हो, अगर सैंड की क्वालिटी अगर अच्छी हो, अगर एग्रीगेट की क्वालिटी अच्छी हो, तो क्या कंक्रीट जो है बनेगा आपका, उसकी क्वालिटी अच्छी होगी? हम नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि तीनों के कॉम्बिनेशन, तीनों का प्रोपोर्शन कैसा है, उसके बाद आपने वाटर सीमेंट रेशियो कितना रखा है, और उसके बाद आपने उसकी क्योरिंग का कितना ध्यान रखा है, कितनी देर में उसको प्लेस किया गया, कॉम्पैक्शन कितना किया गया, और बहुत सारे फैक्टर्स है, टेम्परेचर कितना है वहां पर। तो इन सभी फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है ना कि अब जो कंक्रीट बनेगा उसकी स्ट्रेंथ क्या है। इसी तरीके से pavement की अगर हम बात करें तो pavement के जो मटेरियल आप यूज कर रहे हैं इंडिविजुअली, उनकी क्वालिटी कैसी है, और उसके बाद सबको एक साथ जब आपने मिला दिया तब वो एक कंबाइंड जो उनका कॉन्ग्लोमेरेशन बन गया या एक कॉम्बिनेशन उनका बन गया, अब वो कैसा परफॉर्म कर रहा है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। A good understanding of these materials and how they are characterized and how they perform is fundamental to understanding the pavement. वो pavement जो है वो कैसा परफॉर्म करेगी, कैसे वो लोड को बियर करेगी, लोड को डिस्ट्रीब्यूट करेगी, और उसके अंदर क्रैक्स जो हैं वो मिनिमम से मिनिमम आएंगे, डिफॉर्मेशन मिनिमम से मिनिमम आएंगे, और उसके ऊपर जो पैसेंजर चलेगा अपने व्हीकल को लेके वो कंफर्टेबली और सेफली ट्रेवल कर पाए। अब सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट की अगर हम बात करें तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका Pavement Material है सॉइल आ जाता है। सॉइल मैकेनिक्स पूरा चैप्टर पढ़ते हैं हम वहां पर, तो सॉइल की क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, सॉइल के बारे में फटाफट से कंक्लूड करते हैं। सॉइल आपको पता है कि अल्टीमेट मटेरियल है जिसके ऊपर फाइनली सारा लोड आने वाला है। तो सॉइल जो है उसकी स्ट्रेंथ अच्छी होनी चाहिए, बीयरिंग कैपेसिटी उसकी अच्छी होनी चाहिए कि आपको पता है कि व्हीकल जो चलने वाले हैं उनके अंदर हैवी लोड होगा, व्हीकल का खुद का वेट होगा। और अगर कमर्शियल व्हीकल्स की हम बात करें या फिर अगर आप बात करें गुड्स वाले जो व्हीकल हैं जैसे ट्रक है आपके पास, तो उनका बहुत ज़्यादा हैवी वेट होगा। और वो हैवी वेट ऐसे नहीं है कि पूरे सरफेस के ऊपर डिस्ट्रीब्यूटेड है। अगर आप किसी ट्रक को देख रहे हैं तो चार ही तो ऐसे पॉइंट हैं। अगर आप किसी ट्रक को देखेंगे तो ये मान लीजिए आपका ट्रक है और ज्यादा से ज्यादा फोर या सिक्स ही तो ऐसे पॉइंट्स होंगे जिनके ऊपर सारा का सारा लोड आगे क्या आने वाला है। ये लो दोस्त, तो अगर आप किसी भी व्हीकल को देखते हैं तो जो भी लोड आने वाला है, ऐसा थोड़ी ना है कि इस पूरे एरिया के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट होगा वो, इसके नीचे जो भी pavement होगी, रोड का सरफेस होगा, उसके ऊपर सिर्फ ये पॉइंट्स ही तो हैं जिन पॉइंट्स के ऊपर ये लोड जो आके सॉइल के अंदर जाएगा। तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पर स्ट्रेस बहुत ज्यादा आ जाता है, तो उतने स्ट्रेस को क्या आपकी सॉइल जो है वो बियर कर सकती है या नहीं कर सकती है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए, तो सॉइल जो है फाइनली उसी के ऊपर सारा लोड आने वाला है। अब सॉइल की बात करें, सॉइल आती कहां से है? सॉइल जो है रॉक्स के डिसइंटीग्रेशन से, रॉक्स जो हैं वो टूट जाते हैं, उसके बाद उनका डिसइंटीग्रेशन हो गया, मतलब डिसइंटीग्रेशन ऑफ रॉक या वेदरिंग ऑफ रॉक से सॉइल फॉर्म होती है। केमिकल वेदरिंग होती है, फिजिकल वेदरिंग होती है। फिजिकल वेदरिंग का मतलब रॉक से पार्टिकल्स बस अलग हो गए। केमिकल वेदरिंग का मतलब है कि जब कोई केमिकल एजेंट के कारण वो रॉक जो थी उसके अंदर कुछ रिएक्शन हुई और पार्टिकल्स उससे अलग हो गए। फिजिकल वेदरिंग से बड़े साइज के पार्टिकल, कोर्स ग्रेन पार्टिकल मिलते हैं। केमिकल वेदरिंग से फाइन ग्रेन पार्टिकल मिलते हैं। फिजिकल वेदरिंग के अंदर उनकी जो प्रॉपर्टीज होती हैं, जो सॉइल का मिनरल कॉम्पोजिशन होता है वो सेम रहता है। केमिकल प्रॉपर्टीज में जो केमिकल वेदरिंग होती है उसमें उसका मिनरल कॉम्पोजिशन चेंज हो जाता है। ये सारी चीज़ें सॉइल के स्टार्टिंग में ही हम पढ़ते हैं। यहाँ पर highway में हमें उस किससे मतलब है? highway में हमें मतलब है कि सॉइल का कॉम्पैक्शन कितना अच्छे से किया जा सकता है, कितना अच्छे से हम कॉम्पैक्ट करके उसकी ड्राई डेंसिटी मैक्सिमम कर सकते हैं, कितना वो शीयर स्ट्रेंथ होगी उस सॉइल की, कितना उसकी बेयरिंग कैपेसिटी होगी, सेटलमेंट उसके अंदर मिनिमम से मिनिमम आए, पानी के कारण, वाटर टेबल की वेरिएशंस के कारण, वाटर टेबल फ्लक्चुएट होने के कारण, या फिर अगर बाहर से बारिश की वजह से या कैसे भी पानी आ रहा है तो उस पानी के कारण उसमें स्वेलिंग और श्रिंकेज ना आए, पानी अगर आ जाए तो उससे जल्दी से ड्रेन आउट हो जाए वहां से। तो ये सारी प्रॉपर्टीज हम चाहेंगे कि ऐसी सॉइल हो हमारे पास एक highway मटेरियल के लिए। तो desirable properties of subgrade soil as a pavement material. अब अगर हम बात करें कि पूरे pavement को देखें तो ऊपर का जो सरफेस होता है, ऊपर की टॉप लेयर को सरफेस कोर्स बोल देते हैं, फिर बेस आता है, फिर ग्रेनुलर सब बेस होता है उसके नीचे, और सबसे नीचे होती है सब ग्रेड। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसकी, सॉइल की, जो सबसे नीचे प्रेजेंट रहता है, या फिर एक सब ग्रेड की तरह आप इसे यूज करते हैं तो the desirable properties of subgrade soil as a highway material क्या क्या होनी चाहिए? वो स्टेबल रहनी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो अपनी जगह से डिस्प्लेस हो रही है या फिर उसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई फेलियर आ रहा है। इनकम्प्रेसिबिलिटी, सेटल ना हो जाए, कंप्रेसिबल ना हो, पहले ही उसको अच्छे से कॉम्पैक्ट कर देंगे कि फर्दर उसमें सेटलमेंट्स ना आए। परमानेंसी ऑफ स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ का वेरिएशन नहीं होना चाहिए कि आज स्ट्रेंथ मिल रही है कल को स्ट्रेंथ उसके अंदर उतनी ना मिले, स्ट्रेंथ परमानेंट रहनी चाहिए उसके अंदर। Minimum changes in volume, volume changes के कारण जो आप अगर बात करें जैसे क्ले होती है, क्ले के अंदर मोंटमोरिलोनाइट होता है, जिसके कारण क्या होता है वो क्ले मिनरल रिस्पॉन्सिबल होता है मोंटमोरिलोनाइट, कि अगर पानी आ जाता है तो वो वॉल्यूम को बढ़ा देता है, पानी अगर वहां से चला जाता है, निकल जाता है तो श्रिंकेज क्रिएट कर देता है। तो स्वेलिंग एंड श्रिंकेज ना हो, तो मिनिमम चेंजेस हो वॉल्यूम के अंदर ग्राउंड वाटर के कारण। गुड ड्रेनेज होना चाहिए, पानी आ भी गया, बारिश आ भी गई, पानी जो है फटाफट वहां से ड्रेन आउट हो जाए, या उसके अंदर अगर प्रेजेंट है तो वो निकल जाए वहां से। कॉम्पैक्शन जो है वो आसान होना चाहिए, ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े जब हम highway बना रहे हैं तो उस सॉइल को कॉम्पैक्ट करने के लिए। Main function of the subgrade is to give adequate support to the pavement, सबसे नीचे यही है। तो अगर आपकी सॉइल वो ही अच्छी नहीं हुई, उसी की स्ट्रेंथ अच्छी नहीं हुई, तो ओवरऑल आपकी जो pavement है वो कभी सही नहीं रहने वाली है। तो सॉइल के ऊपर कौन कौन से इंपॉर्टेंट टेस्ट करते हैं हम, उसके शीयर के टेस्ट करते हैं, शीयर के अंदर फेल ना हो, बियरिंग के टेस्ट करते हैं, पेनिट्रेशन के टेस्ट जो हैं हम सॉइल के ऊपर करते हैं। और ये सारा पार्ट जो है ये सॉइल मैकेनिक्स का पार्ट है। यहाँ पर तो हम बस इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं कि as a pavement material soil का क्या इंपॉर्टेंस है highway engineering के अंदर। तो सॉइल अपने आप में पूरा एक सब्जेक्ट ही आ गया जब, तो आई डोंट थिंक सो कि इसके बारे में इतना ज़्यादा अभी डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है। तो शीयर टेस्ट, बियरिंग टेस्ट और पेनिट्रेशन टेस्ट, ये हमारे टेस्ट होते हैं। इनकी अगर हम यूज़ की बात करें highway के अंदर, तो जैसा मैंने आपको बताया कोई व्हीकल है उसका अगर लोड आएगा तो उसके कारण सॉइल का एक मास दूसरे मास के रिस्पेक्ट में मूव ना कर जाए, शीयर ऑफ ना हो जाए, कट ना जाए, जैसे हम बोलते हैं ना। तो आप <clears throat> स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में हम बात करते हैं, कोई बीम है, इस बीम के ऊपर अगर ट्रांसवर्स डायरेक्शन में, लेंथ के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, ट्रांसवर्स डायरेक्शन में लोड लगाया तो ये बीम यहाँ से शीयर ऑफ ना हो जाए, यहाँ से ये बीम कट ना जाए, ऐसे हम बोलते हैं ना, तो शीयर ऑफ ना हो जाए। वैसे ही हम बात करते हैं कि सॉइल के दो मास एक दूसरे के रिस्पेक्ट में किसी प्लेन के अबाउट जो है, जैसे इस प्लेन के अबाउट ये बीम जो है शीयर ऑफ होगी, वैसे किसी प्लेन के अबाउट सॉइल का मास जो है वो शीयर ऑफ ना हो जाए, ऐसे कुछ मान लीजिए आप। तो शीयर के टेस्ट करते हैं, बियरिंग का टेस्ट करते हैं कि वो कितना लोड जो है वो बियर कर सकता है, सेटलमेंट में वो फेल नहीं होना चाहिए, शीयर में वो फेल नहीं होना चाहिए। पेनिट्रेशन टेस्ट की अगर हम बात करें तो पेनिट्रेशन टेस्ट की अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर highway engineering के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कितना वहां पर पेनिट्रेशन है, या ये कह लीजिए कि जब व्हीकल का लोड जो है एक तरीके से बहुत ही छोटे से एरिया के ऊपर लग रहा है, पॉइंटेड फॉर्म में लग रहा है, तो वो सॉइल उसको बियर कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, उसके अकॉर्डिंग उसके पेनिट्रेशन टेस्ट करते हैं। तो small scale bearing test in which the size of loaded area is relatively much smaller, loaded area जो है वो बहुत छोटा होता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम SPT test, standard penetration test, static cone penetration test, SCPT, ये हम सॉइल मैकेनिक्स में पढ़ते हैं। बहुत अच्छी बात है दोस्त। फिर आते हैं एग्रीगेट। एग्रीगेट के ऊपर अगर हम बात करें तो एग्रीगेट जो है ये कंप्रेसिव स्ट्रेंथ लेने में अच्छे होते हैं, कंप्रेसिव फोर्सेस को बियर करने में ये अच्छे होते हैं। स्टोन्स या जो रॉक्स होती हैं उनका टूटा हुआ पोर्शन जो होता है उसे एग्रीगेट कहते हैं। स्टोन्स को क्रश कर दीजिए या फिर आप ऐसे कह लीजिए छोटे छोटे पार्ट्स में तोड़ दीजिए उन्हें आप, तो आप कह देते हैं कि आपके पास क्या है, एग्रीगेट है। अब एग्रीगेट जो है वो क्या करेंगे, कंप्रेसिव लोड को बियर करेंगे, उसमें वो अच्छे होते हैं। और इसको बाइंड करके कौन रखेगा, अब एग्रीगेट अगर ऐसे सीधे ही रख दें और उसके ऊपर लोड लगाएंगे तो वो बिखर जाएंगे। इनको बाइंड करने के लिए हमें चाहिए होता है कोई बाइंडिंग मटेरियल। अब वो बाइंडिंग मटेरियल या तो आप सीमेंट यूज करें या फिर आप बिटुमिन यूज कर सकते हैं, जो उनको बाइंड करके रखेगा, उनको चिपका के रखेगा, जोड़ के रखेगा यहाँ पर। तो एग्रीगेट जो है it is a collective term for the mineral material such as sand, जिसे हम फाइन एग्रीगेट बोल देते हैं, छोटे साइज का एग्रीगेट जिसे हम बोल देते हैं ग्रेवल, कोर्स एग्रीगेट जिसे हम बोल देते हैं, क्रश्ड स्टोन होगा इसके अंदर और साथ साथ में एक बाइंडिंग मटेरियल होगा, चाहे वो आप बात कर लीजिए कि वो कंक्रीट का हो, सीमेंट का हो, चाहे आप बात कर लीजिए वो बिटुमिन फॉर्म में हो। लाइम के अंदर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर प्रेजेंट टाइम की बात करें हम तो बाइंडिंग मटेरियल में बिटुमिन और सीमेंट कंक्रीट जो है ये हम यूज करते हैं। By volume aggregate generally sorry by volume aggregate generally accounts for 92 to 96% of bituminous concrete and about 70 to 80% of Portland cement concrete. Bitumen का इस्तेमाल करते हैं, 92 से 96% एग्रीगेट होते हैं। कंक्रीट का करते हैं अगर तो 70 टू 80% बिटुमिन के, अ, 70 टू 80 एग्रीगेट होते हैं। एग्रीगेट को बेस और सब बेस कोर्स के अंदर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, फ्लेक्सिबल या रिजिड पेवमेंट्स के अंदर। फ्लेक्सिबल pavement कौन सी होती है, रिजिड pavement कौन सी होती है, इनके बारे में बात करेंगे। फ्लेक्सिबल pavement जो आपकी होती है बिटुमिन की होती है, उसके अंदर एक grain to grain, particle to particle load transfer होता है।
लोड ट्रांसफर जो होता है फ्लेक्सिबल pavement के अंदर वो कैसे होता है, इस पार्टिकल पे लोड आया, इसने इसको दिया, इसने इसको दिया, ऐसे ग्रेन टू ग्रेन पार्टिकल का लोड ट्रांसफर होता है फ्लेक्सिबल pavement के अंदर। रिजिड pavement में पूरा का पूरा स्लैब एक्शन होता है, एक स्लैब के ऊपर लोड जैसे आएगा और वो उसको डिस्ट्रीब्यूट करेगी, उस तरीके से वो होता है। ये बातें आ जाती है कुछ कुछ इनके बारे में। अब बात करें दोस्तों कि आपके जो एग्रीगेट हैं उनकी प्रॉपर्टीज क्या अच्छी होनी चाहिए। जैसे सॉइल की प्रॉपर्टीज की बात की थी, तो एग्रीगेट के बारे में यहाँ से कुछ ऐसे क्वेश्चन नहीं बनेंगे, यहाँ से सिर्फ कहानियाँ बनती हैं जो बस हमें टॉपिक की डेप्थ समझने के लिए इंपॉर्टेंट होती है कि हाँ सैंड की क्या क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, अच्छी अच्छी बातें क्या होनी चाहिए। तो उनमें से इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें, जैसे एग्रीगेट हम कह देते हैं, aggregate should be of very good quality. अब इसका मतलब क्या है इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, आप कब कहेंगे कि ये एग्रीगेट अच्छा है? आप इसको थोड़ा और अच्छे से डिफाइन करेंगे कि इसकी स्ट्रेंथ अच्छी होनी चाहिए। ठीक है जी, स्ट्रेंथ में क्या, तो स्ट्रेंथ में आप बताएंगे कि वो क्रश ना हो, उसके अंदर उसका वियर एंड टीयर जो है वो मिनिमम हो, स्ट्रेस आने के कारण वो stress action due to wheel load, concentrated load या एकदम से सडन लोड अगर आपके उसके ऊपर लगे तो वो उसको बियर कर जाए। हार्डनेस उसकी अच्छी होनी चाहिए। यहाँ पर हार्डनेस हम कहते हैं रेजिस्टेंस टू एब्रेजन। एब्रेज कर रहे हैं, स्क्रैच कर रहे हैं आप, जैसे किसी चीज़ को अगर स्क्रैच करते हैं और उस पर कोई निशान नहीं पड़ रहे तो आप उसे कहते हैं कि दिस इज हार्ड सब्सटेंस, या जो रॉक्स की आप बात करते हैं, जियोलॉजी में आप बात करते हैं, तो हार्डनेस जो है एब्रेजन या स्क्रैच के कारण जो आप उसे एब्रेज कर रहे हैं, स्क्रैच कर रहे हैं, उसको भी अगर वो रेजिस्ट कर रहा है तो दैट इज हार्डनेस। स्ट्रेंथ में बात करें, स्ट्रेस एक्शन के कारण, वियर एंड टीयर के कारण, क्रशिंग के कारण वो बना रहे, टूटे ना वो। Hardness, the aggregate used in surface course are subjected to constant rubbing and abrasion due to moving traffic. आप देखिए अगर किसी रोड को देखते हैं जिसके ऊपर कंटिन्यूअसली व्हीकल मूव कर रहे हैं, तो वो व्हीकल के जो टायर्स हैं वो टायर्स रोड को रब कर रहे हैं कंटिन्यूअसली, और स्पेशली तब जब एकदम से ब्रेकिंग एक्शन हुए, जब ब्रेक अप्लाई कर देते हैं तो व्हीकल का जो रोटेशन का मूवमेंट है वो तो हो जाता है खत्म, हंड्रेड परसेंट नहीं होता लेकिन कुछ हद तक। फिर स्किड करता है व्हील जो है वो स्किड करेगा, मूव नहीं कर रहा, सिर्फ घिस रहा है, तो उस केस में एब्रेजन और ज्यादा हो रहा है वहां पर, तो उसको वो एग्रीगेट्स जो टॉप वाले सरफेस के ऊपर हैं वो उसको रेजिस्ट कर पाए, दिस इज हार्डनेस. ये हम बात करते हैं, ये एग्रीगेट के अंदर अच्छी प्रॉपर्टी होनी चाहिए। The aggregate should be hard enough to resist the abrasive action caused by movements of traffic. The abrasive action is severe when steel tired vehicles move over the aggregate exposed at the top surface. Steel tired vehicles जब मूव करेंगे उस केस में और ज्यादा एब्रेसिव एक्शन होगा।
शेप ऑफ एग्रीगेट की बात करें, एग्रीगेट्स जैसे कि फ्लेकी एग्रीगेट होते हैं, वो इलोंगेटेड एग्रीगेट होते हैं। फ्लेकी क्या होता है, इलोंगेटेड क्या होता है बिल्डिंग मटेरियल्स में वैसे तो हम पढ़ चुके हैं, फिर से देख लेंगे यहाँ पर। तो फ्लेकी या इलोंगेटेड एग्रीगेट्स होते हैं, उनकी स्ट्रेंथ जो है वो इतनी अच्छी नहीं होती है। नीडल शेप्ड होते हैं, आप ऐसे कह लीजिए, जो फ्लेकी एग्रीगेट्स होते हैं। फ्लेकी, इलोंगेटेड, इनकी स्ट्रेंथ अच्छी नहीं होती है। राउंडेड जो होते हैं उनकी वर्केबिलिटी अच्छी होती है लेकिन इतनी अच्छी स्ट्रेंथ नहीं होती। क्यूबिकल और एंगुलर एग्रीगेट्स जो होते हैं इनकी स्ट्रेंथ अच्छी बन जाती है। किस कारण से बन जाती है? हालांकि जो एंगुलर एग्रीगेट हैं वर्केबल अच्छे नहीं होते हैं, इतना अच्छा वर्केबिलिटी नहीं मिलती आपको, लेकिन इन केसेस में स्ट्रेंथ अच्छी बन जाती है, इनकी आपस में बॉन्डिंग जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। The flaky and elongated particles will have less strength and durability when compared to cubical, angular or rounded particles of same aggregate. Hence, too flaky and too much elongated aggregate should be avoided as far as possible. अब बात करते हैं अगली प्रॉपर्टी जो है एडेजन विद बिटुमिन। अगर आप रोड बना रहे हैं, सड़क बना रहे हैं, highway बना रहे हैं और बिटुमिन से बना रहे हैं, तो बिटुमिन क्या करेगा, एग्रीगेट्स को बांध के रखेगा, जॉइंट करके रखेगा, इनको जोड़ के रखेगा, ग्लू करके रखेगा, चिपका के रखेगा। तो बिटुमिन के साथ उसका एडहेजन जो है वो अच्छा होना चाहिए। अगर बिटुमिन के साथ रहना है, अगर highway मटेरियल के अंदर बिटुमिन से ही आप रोड बना रहे हैं, एग्रीगेट जो है उसकी एफिनिटी, उसका प्यार कह लीजिए, उसका अटैचमेंट कह लीजिए, वो किसके साथ ज्यादा होना चाहिए, बिटुमिन के साथ ज्यादा होना चाहिए, तभी वो सरफेस जो है वो अच्छा चलेगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि अभी बिटुमिन के साथ है और जैसे ही पानी अगर आ गया तो पानी जो है उसको उससे सेपरेट कर दे रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो एफिनिटी हम बोल देते हैं कि एफिनिटी फॉर बिटुमिन जो है वो ज्यादा होनी चाहिए उस एग्रीगेट की, कि वो बिटुमिन के साथ बना रहे, रादर देन कि अगर वाटर आ जाए तो वो pavement जो है उसके एग्रीगेट अलग हो जाए। अगर pavement में एग्रीगेट्स अलग हो जाएंगे तो डेफिनेटली वो पूरा pavement धीरे धीरे खराब होने लग जाएगा। आपने बहुत जगह पे देखा होगा कि जब रोड के सरफेस के ऊपर कंटिन्यूअसली वाटर आ जाता है तो धीरे धीरे पार्टिकल्स अलग होने शुरू हो जाते हैं, एग्रीगेट जो है निकलने शुरू हो जाते हैं, रोड का सरफेस खराब होने लग जाता है। तो कहीं ना कहीं वाटर इंपैक्ट करता तो है ही, लेकिन रोड के ऊपर हम कैम्बर प्रोवाइड कर देते हैं, लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में स्लोप प्रोवाइड कर देते हैं ताकि पानी वहां पर रुके ही नहीं और उस रोड को खराब ना करे। फिर भी जब एग्रीगेट चूज कर रहे हैं उस वक्त भी ध्यान रखा जाता है कि बिटुमिन के लिए एफिनिटी उन एग्रीगेट की ज्यादा होनी चाहिए rather than water. The aggregates used in bitumen pavements should have less affinity with water when compared to bituminous material. Otherwise, the bituminous coating on the aggregate will be stripped off in the presence of water.
नेक्स्ट बात करते हैं टफनेस। टफनेस क्या होता है? सडन लोड लगेगा, सडन लोड। अब आप ऑब्जर्व कर लीजिए कि आप ये रोड के सरफेस के ऊपर एक कोई पॉइंट को देख रहे हैं, इस पॉइंट को आपने देखा, इस पॉइंट को ऑब्जर्व करते जा रहे थे, इस पॉइंट को ऑब्जर्व किया आपने तो अभी तो कोई व्हीकल इसके ऊपर से नहीं जा रहा था, कोई लोड नहीं लगा। फिर एकदम से एक कोई कार आई जो कि 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे थी और एकदम से यहाँ से निकली। तो एक इसका मतलब क्या हुआ कि पहले लोड कुछ नहीं था और जैसे ही ये यहाँ से निकली तो एकदम से बहुत ज्यादा लोड लगा और फिर वो वापस चला गया। तो सडन लोड जो लगता है आप उसे कह देते हैं ये इंपैक्ट लोड लग रहा है, सडन लोड लगता है। फॉर एग्जाम्पल आपका दोस्त अगर आपके हाथ के ऊपर या सर के ऊपर आराम से वन के जी वेट रख दे तो कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। लेकिन वही वन के जी एकदम से बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट के साथ रख दे तो क्या होगा, आप सोच सकते हैं। तो इसीलिए इम्पैक्ट लोड है, सिर्फ लोड वही है, लोड का अमाउंट वही है, लेकिन वो इम्पैक्ट के साथ लग रहा है, इम्पैक्ट हो रहा है वहां पर। तो इस केस में उसका हम जो स्ट्रेंथ होती है वो उसको रेजिस्ट कर पाए, इसे हम कहते हैं टफनेस। तो टफनेस जो है वो क्या होता है? Resistance of aggregate to impact is known as toughness. जैसे हम बहुत सारी जगह देखते हैं ना, गैंट्री गर्डर में बात करते हैं कि इम्पैक्ट अलाउंस, तो इम्पैक्ट अलाउंस का मतलब होता है कि एक तो लोड वही है, अमाउंट तो उतना ही लग रहा है लोड का, लेकिन सडनली लग रहा है, एकदम से लगा दिया या मूवमेंट के साथ लग रहा है वहां पर। तो this is toughness. Durability, durability का मतलब होता है वियर एंड टीयर से। ड्यूरेबिलिटी का मतलब किससे होता है हमारा? वियर एंड टीयर से होता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से शुरू हो जाते हैं। पहली तो बिल्कुल बेसिक से बेसिक डेफिनेशन, जेई के बहुत ही सिंपल से एग्जाम होंगे आपके, स्टेट के एग्जाम अगर होते हैं तो वहाँ पे बहुत सिंपल से सिंपल क्वेश्चन पूछना चाहता है अगर एग्जामिनर तो वो आपसे पूछ लेगा हार्डनेस इज, फिर चार ऑप्शन दे देगा, resistance to sudden loading, resistance to abrasion, resistance to weathering effect, ऐसे आपको बता देगा। ऐसे डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ड्यूरेबिलिटी क्या होता है? ड्यूरेबिलिटी हम कहते हैं कि जो भी वेदर के इफेक्ट हैं या फिर कोई चीज़ हम बोलते हैं ना, कोई चीज़ कितनी ड्यूरेबल है, आप कोई भी चीज़ खरीदते हैं आप कहते हैं ये समय के साथ कितना खराब होगी, कितना ड्यूरेबल है। तो वैसे ही एग्रीगेट की बात कर रहे हैं तो वेदर के इफेक्ट के कारण या वेदरिंग के इफेक्ट के कारण वो कितना चल सकता है, ये आपके पास आता है। इसे हम इसकी ड्यूरेबिलिटी में काउंट करते हैं या इसे हम कहते हैं इसकी साउंडनेस। अब साउंडनेस शब्द पहले भी सुना होगा हमने, कहाँ पे सुना होगा? जब हम सीमेंट के टेस्ट करते हैं, जब हम सीमेंट को पढ़ते हैं तब हम कहते हैं कि सीमेंट के वॉल्यूम चेंजेस को देखते हैं अगर हम, तो कोई चीज़ कितनी साउंड है। जैसे आप, आपका दोस्त है तो आप अपने दोस्त को बोलते हो he is very sound person, या फिर अगर आप उसके नेचर की बात करें या फिर आप उसे उसकी स्टडीज़ की बात करें तो स्टडीज़ पॉइंट ऑफ व्यू से ही इज़ वेरी साउंड, मतलब अच्छी नॉलेज है, अच्छा है वो। तो वैसे ही साउंडनेस ऑफ सीमेंट की अगर हम बात करें तो उसके वॉल्यूम चेंजेस की बात करते हैं, वहां पर साउंडनेस के टेस्ट करते हैं, लीचेटलियर, ऑटोक्लेव अपरेटस, इन सबसे हम।
यहाँ पे साउंडनेस का मतलब अलग है। यहाँ पे साउंडनेस का मतलब हम कहते हैं कि वो एग्रीगेट जो हैं उसके वेदरिंग एक्शन को, या वो जो खराब हो रहे हैं एडवर्स एक्शन, बुरी परिस्थितियों के अंदर भी वो कैसे उसको रेजिस्ट कर रहे हैं, ड्यूरेबल रह रहे हैं, टिके हुए हैं, तो उनकी क्वालिटीज खराब नहीं हो रही हैं, तो हम कहते हैं वो ड्यूरेबिलिटी है उसकी। The aggregates are subjected to physical chemical action of rain and bottom water impurities therein and that of atmosphere. Hence, it is desirable that the road aggregates used in the construction should be sound enough to withstand the weathering. जो वेदरिंग है उनकी पार्टिकल, छोटे-छोटे पार्टिकल्स उससे अलग हो जा रहे हैं, ये वेदरिंग ना हो, वेदर के इफेक्ट्स के कारण ना हो, ये जो भी चेंजेस हो रहे हैं एनवायरनमेंट के उनके कारण ना हो, तो हम कहेंगे वो ड्यूरेबल एग्रीगेट्स हैं यहाँ पर। फिर freedom from deleterious particles, deleterious मतलब अनवांटेड, अनवांटेड पार्टिकल्स उसके अंदर नहीं होने चाहिए। जो भी आपके एग्रीगेट्स हैं उसमें ऐसे पार्टिकल्स नहीं होने चाहिए जो एग्रीगेट जैसी प्रॉपर्टीज नहीं रखते हैं, उतनी स्ट्रेंथ नहीं रखते हैं। तो उनके साथ अगर कोई मिक्स होके ऐसा पार्टिकल आ गया जो उतनी स्ट्रेंथ ही नहीं रख रहा है, वाटर को वहां पे होल्ड करके रख ले रहा है, तो वो एग्रीगेट्स के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। तो ऐसे डिलीटीरियस सब्सटेंसेस जो हैं वो नहीं होने चाहिए। डिलीटीरियस सब्सटेंसेस के अंदर क्या-क्या आ सकते हैं, जैसे क्ले लम्प्स हो सकते हैं, शर्ट हो सकते हैं, क्ले के पार्टिकल्स हो सकते हैं, बहुत ही फाइनली डिवाइडेड जो पार्टिकल्स हो सकते हैं वो हो सकते हैं, और अदर ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज हो सकती हैं, मतलब ऐसी इम्प्योरिटीज जो डेड एंड डिकेड मैटर है, जो थोड़े टाइम में सड़ जाएगा, तो वो अपनी स्ट्रेंथ जो है एग्रीगेट की उसको रिड्यूस कर देगा। ये पार्टिकल्स उसके अंदर नहीं होने चाहिए। अब फटाफट आते हैं, यहाँ से क्वेश्चंस का सिलसिला शुरू हो जाएगा। एग्रीगेट के जो टेस्ट हैं उनके अंदर आपसे क्या-क्या बातें पूछी जाती हैं। पहला आता है एग्रीगेट का क्रशिंग टेस्ट। क्रशिंग टेस्ट की अगर हम बात करें तो आप एग्रीगेट के ऊपर क्या करते हैं, लोड लगाते हैं और फिर वो क्रश हो जा रहा है या नहीं होता है। Load is applied on the sample and then the sample is sieved through 2.36 mm sieve. 2.36 mm की सीव के ऊपर जनरली 40 टन का लोड हम लगाते हैं उसके ऊपर, और 2 mm की सीव से पास करते हैं, यानी कि लोड लगाने के बाद कुछ पार्टिकल्स क्रश हो गए। कितने पार्टिकल्स क्रश हुए, तो दो पॉइंट तीन छह, two point three six M M की सीव से उसे पास करवाते हैं। कितना वेट पास हुआ अपॉन इनिशियल वेट आपने सैंपल का कितना लिया था, ये एग्रीगेट की क्रशिंग वैल्यू आ जाती है। एब्रेजन टेस्ट के लिए हम यूज करते हैं Los Angeles machine, LA machine जो है वो हम यूज करते हैं। लॉस एंजलिस मशीन आप सभी ने देखी होगी, उसके अंदर एक सिलेंड्रिकल ड्रम होता है जो रोटेट करता रहता है, उसके अंदर स्टील बॉल्स होती हैं, वो उनको रब करती रहती है एग्रीगेट्स को कंटिन्यूअसली। तो ये टेस्ट हालांकि हम पढ़ चुके हैं बिल्डिंग मटेरियल में, जब एग्रीगेट पढ़ते हैं वहां भी पढ़ चुके हैं, यहाँ इनको बस रिवाइंड कर रहे हैं हम। तो इस केस में जो आप एल टेस्ट करते हैं उसके अंदर weight passing through 1.7 mm sieve, यहाँ पर सीव का साइज 1.7 mm ले लिया जाता है upon initial weight of the sample. Dewael's abrasion test, Dorry abrasion test, इनका भी हम इस्तेमाल करते हैं किसके अंदर, एब्रेजन टेस्ट के अंदर। फिर आता है साउंडनेस टेस्ट। साउंडनेस टेस्ट का मतलब है कि वेदरिंग एक्शन के कारण, वेदरिंग एक्शन के कारण उसके पार्टिकल्स उस एग्रीगेट के सरफेस से अलग हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। इस एक्शन को, वेदरिंग एक्शन को समझने के लिए हम टेस्ट जो करते हैं वो सोडियम सल्फेट और मैग्नीशियम सल्फेट का इस्तेमाल करके करते हैं। यहां से क्वेश्चन पूछा गया है, यहां से क्वेश्चन जो है ईएससी में भी पूछा गया है, SSC में भी आ सकता है। एग्रीगेट्स जो हैं उनको हम कभी वेट करेंगे, कभी उनको सुखा देंगे। यहाँ पर ऑल्टरनेट वेटिंग के साइकिल्स करेंगे। Aggregates of specified size are subjected to cycles of alternate wetting in a saturated solution of sodium sulfate और मैग्नीशियम सल्फेट। 16 से 18 घंटे तक हम उनको क्या करेंगे, सैचुरेट करेंगे और फिर ओवन ड्राई करेंगे 105 टू 110 degree Celsius to a constant weight. ऐसा 5 बार करेंगे। 16 से 18 घंटे तक उन्हें सोडियम सल्फेट या फिर मैग्नीशियम सल्फेट के सॉल्यूशन में हमने रखा, फिर उसके बाद उनको निकाला, ओवन ड्राई किया 105 से 110 डिग्री सेल्सियस पर, फिर फिर से उनको डाल दिया, फिर से ओवन ड्राई किया, ऐसा 5 बार किया। आफ्टर 5 साइकिल उनके वेट के अंदर कितना लॉस आ जाता है ये हम पता करते हैं। Loss in weight of aggregate is determined by sieving out all undersized particles and weighing. बार बार आपने उनको सोडियम सल्फेट या मैग्नीशियम सल्फेट के सॉल्यूशन में डाल रहे हैं, फिर ओवन ड्राई कर रहे हैं, फिर इसके अंदर कर रहे हैं, फिर ओवन ड्राई कर रहे हैं। ऐसा 5 बार करने पर कुछ पार्टिकल्स तो इनसे अलग हो ही जाएंगे, उनको सीव करके अलग निकाल लेंगे और जिस साइज के एग्रीगेट पे हम टेस्ट कर रहे थे सिर्फ उन साइज के पार्टिकल्स को लेंगे। अब तो अब उनका वेट कितना आ रहा है ये हम पता कर लेंगे। तो कितना लॉस इन वेट हुआ, लॉस इन वेट किससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। Loss in weight should not exceed 12% अगर सोडियम सल्फेट का सॉल्यूशन यूज, यूज किया, मैग्नीशियम सल्फेट का यूज किया तो 18% से ज्यादा लॉस नहीं होना चाहिए। This line is most important कि साउंडनेस टेस्ट ऑफ एग्रीगेट जब करते हैं तो किसका इस्तेमाल करते हैं, सोडियम सल्फेट या मैग्नीशियम सल्फेट का करते हैं। सोडियम सल्फेट के केस में लॉस इन वेट जो है वो 12% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मैग्नीशियम सल्फेट के केस में लॉस इन वेट जो है वो 18% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछेगा, so this should be remembered, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं इंपैक्ट टेस्ट। इंपैक्ट टेस्ट के अंदर आपके पास अपरेटस होता है, इंपैक्ट मशीन, इसके दो हैंडल होते हैं, इन्हें आप लिफ्ट करके ऊपर करेंगे। यहाँ जैसे ही आप लेके जाते हैं तो यहाँ जाते ही अपने आप क्या करेगा, ये वेट जो है, ये हैमर जो है, इसका फ्री फॉल होगा। तो ऐसा आप करेंगे 25 number of, uh, sorry, 15 number of times. ऐसा आप कितनी बार करते हैं? 15 नंबर ऑफ टाइम्स। सबसे पहले स्पेसिमेन लिया, स्पेसिमेन को 3 लेयर्स में भर देते हैं। यहाँ पर जो स्पेसिमेन होता है उसको 3 लेयर्स में भर देंगे। हर को एक बार टैम्पिंग रॉड होती है उससे 25 नंबर ऑफ टाइम्स, 25 नंबर ऑफ टाइम्स हिट कर लेते हैं। स्पेसिमेन यहाँ पे भर लिया। उसके बाद क्या करेंगे आप, 13.5 टू 14 केजी का ये वेट होता है, 13.5 टू 14 केजी का वेट होगा। इसे लगभग लगभग 38 सेंटीमीटर की हाइट से हम गिरा देते हैं। 38 सेंटीमीटर की हाइट से फ्री फॉल होगा। और ऐसा कितनी बार करेंगे? 15 टाइम्स करेंगे। ऐसा कितनी बार? 15 टाइम्स इंटू 15 टाइम्स। 15 टाइम्स हम ऐसा करेंगे, बार बार इसको इसके ऊपर गिराएंगे। फिर 2.36 एम एम की सीव से उसको सीविंग कर लेंगे। तो कितना वेट 2.36 एम एम से पास कर गया, या ये कह लीजिए कितने पार्टिकल्स टूट चुके हैं, वो अपॉन इनिशियल सैंपल ये आपके पास आ जाएगा एग्रीगेट की इम्पैक्ट वैल्यू। फिर उसके बाद शेप के टेस्ट करते हैं। शेप के टेस्ट जो हम करते हैं वो हम करते हैं फ्लेकी है या इलोंगेटेड है। बिल्डिंग मटेरियल्स में हमने इनके देखे थे कि गेज होते हैं हमारे पास, उन गेज के थ्रू हम पास करते हैं कि उनके डायमेंशंस उनके ऊपर मेंशन्ड होते हैं, तो कौन से फ्लेकी हैं कौन से इलोंगेटेड एग्रीगेट हैं, इनके बारे में हम देखते हैं। Flakiness index is defined as percentage by weight of aggregate particle whose least dimension is, least lateral dimension is less than three by five या फिर 0.6 times of its mean dimension. जो भी उसकी मीन डायमेंशन होती है उसके थ्री बाई फाइव से भी कम हो, मीन साइज से भी कम हो। इलोंगेशन, कोई पार्टिकल इलोंगेटेड कब है? जब उसकी लॉन्गेस्ट डायमेंशन, अब लॉन्गेस्ट डायमेंशन क्या होगी? लेंथ ही होगी। व्हेन इट्स लॉन्गेस्ट डायमेंशन या largest dimension is greater than, यहाँ पे तो लीस्ट लेटरल के केस में तो लेस देन आता है, longest dimension is greater than किससे ज्यादा? 1.8 टाइम्स ऑफ इट्स मीन डायमेंशन, या फिर नाइन बाई फाइव कह लीजिए। ठीक है, आगे चलें। इंपॉर्टेंट क्या है ये है, जल्दी से इसको रीड करें। बाकी सारी चीजें तो हम पढ़ चुके हैं बिल्डिंग मटेरियल्स में ऑलरेडी, बस उनको फटाफट रिवाइज किया हमने। आईआरसी क्या कहता है इन सब के बारे में, क्वेश्चन ये पूछता है आपसे। आईआरसी रिकमेंडेशंस क्या क्या हैं। एग्रीगेट की क्रशिंग वैल्यू जो है वो 30% से ज़्यादा ना हो, 30 से कम रहे अगर सरफेस कोर्स के लिए यूज़ कर रहे हैं। बेस कोर्स के लिए यूज़ कर रहे हैं तो 45 से ज़्यादा ना हो, 45 तक चल जाएगा। एग्रीगेट की इंपैक्ट वैल्यू बियरिंग कोर्स जो टॉप वाला कोर्स होगा उसके लिए बिटुमिनस मैकेडम के केस में इंपैक्ट वैल्यू 40 से ज़्यादा ना हो। एब्रेजन वैल्यू ऑफ 40%, 40% तक की अलाउड है वाटर बाउंड मैकेडम के अंदर। वाटर बाउंड मैकेडम पता है ना आपको क्या होता है? आपके पास जो भी एग्रीगेट्स होते हैं, फाइन जो आपकी, अ, रॉक्स का फाइन पार्टिकल होता है, या फिर आप कह लीजिए कि फाइनर मटेरियल जो होता है वो होगा वहाँ पर, रॉक डस्ट कह लीजिए आप, स्टोन डस्ट कह लीजिए, वो होगी, एग्रीगेट्स होंगे, पानी होगा, इन सबको हैवी लोड के साथ क्या कर देंगे, बाइंड कर देंगे प्रेशर से। Abrasion value of 35% is allowed for bituminous and concrete. Loss in weight, ये दो पॉइंट्स तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। सोडियम सल्फेट के केस में 12% से ज़्यादा ना हो, मैग्नीशियम सल्फेट के केस में 18% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं एसफॉल्ट या बिटुमिन क्या है। एसफॉल्ट या बिटुमिन की बात करें तो पेट्रोलियम का बाय प्रोडक्ट है बिटुमिन, आपका पेट्रोलियम का बाय प्रोडक्ट है। Bitumen is a sticky, sticky होता है, चिपकने वाला होता है, ब्लैक कलर होता है और हाईली विस्कस होता है। इसकी विस्कोसिटी फ्लो जो है वो इतना इजीली नहीं होता, हाईली विस्कस लिक्विड होता है, विस्कोसिटी उसकी बहुत ज़्यादा होती है। विस्कोसिटी क्या होता है कि अगर फ्लूइड फ्लो करता है तो इंटरनल लेयर्स जो है वो एक दूसरे को रेजिस्ट करती हैं फ्लो करने से, तो हाईली विस्कस होता है, स्टिकी होता है, चिपकने वाला होता है, ब्लैक होता है, ब्लैक इन कलर, ये आप सभी को पता ही है। एसफॉल्ट की अगर हम बात करें तो एसफॉल्ट के अंदर आपने क्या कर दिया, बिटुमिन के साथ साथ सैंड और एग्रीगेट जो है ये मिक्स कर दिया, तो इससे ये बिटुमिन जो है थोड़ा और ड्यूरेबल बन जाता है। इसके अंदर हमने कॉम्बिनेशन कर दिया, सैंड और एग्रीगेट जो है ये भी मिल गए हमारे पास। बिटुमिन और कोल टार की अगर हम बात करें तो बिटुमिन तो डिस्टिलेशन ऑफ क्रूड पेट्रोलियम से मिलता है आपको, डिस्टिलेशन ऑफ क्रूड पेट्रोलियम, और naturally available in asphalt, asphalt form में, इनके कॉम्बिनेशन के फॉर्म में हो सकता है। कोल टार की अगर हम बात करें तो कोल टार जो है कैसे मिलता है, कोल को हम ऑक्सीजन की एब्सेंस में हीट करते हैं, ऑक्सीजन की एब्सेंस में हीट करते हैं, या ये कह लीजिए उसका डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करते हैं। कोई भी ऐसा कंटेनर लिया जो एयर टाइट है, उसके अंदर कोई एयर नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, फिर उसको टेम्परेचर दे रहे हैं, हीट कर रहे हैं उसको, तो डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन हो जाएगा, आपको वहां पर कोल टार जो है ये फॉर्म हो जाएगा। तो कोल या फिर वुड से आप इसे फॉर्म कर सकते हैं, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करते हैं कोक का।
At normal range of temperature bitumen जो आपका है सेमी सॉलिड स्टेट में होता है। कंस्ट्रक्शन ऑफ पेवमेंट्स के लिए इसे 130 से लेके 175 डिग्री सेल्सियस तक हम उसे हीट करते हैं ताकि वो बिटुमिन एग्रीगेट्स के आसपास अच्छे से बन जाए, हर तरीके से उनके आसपास फैल जाए और फिर उनको बाइंड कर ले, उनको अच्छे से वो चिपका ले। बिटुमिन को दो तरीके से हम क्लासिफाई कर सकते हैं। अगर आप पेवमेंट्स में उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, रोड कंस्ट्रक्शन में यूज कर रहे हैं तो पेविंग ग्रेड का बिटुमिन हो जाएगा। अगर इंडस्ट्रीज में आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसको वाटर प्रूफिंग के पर्पज से, किसी स्ट्रक्चर का वाटर प्रूफिंग करने के लिए, इंडस्ट्रियल फ्लोर्स बनाने के लिए, तो आप उसे कह देंगे कि वो इंडस्ट्रियल ग्रेड का बिटुमिन है। देन कम्स बिटुमिन की प्रॉपर्टीज। बिटुमिन की प्रॉपर्टीज और बिटुमिन के जो अलग अलग फॉर्म होते हैं इनके बारे में बात करते हैं। टार के अलग अलग फॉर्म आ जाते हैं, इनके बारे में बात करेंगे, इनके comparison, then test on bitumen आते हैं। बिटुमिन से कल पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है। आज इतना ही इसके बारे में, बिटुमिन के बारे में और बिटुमिन की क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं we will study in next session of YouTube, जो कि कल सुबह नौ बजे होगा। और Unacademy की जो स्पेशल क्लासेस हैं उनके बारे में एक बार आप सुन लीजिए दोस्तों। Unacademy की स्पेशल क्लास के टाइमिंग्स जो आपके होंगे वो इवनिंग टाइमिंग्स है, एक सिक्स पी एम के ऊपर, जिसके अंदर हम अभी एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग पढ़ रहे हैं, एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन। फिर उसके बाद एट पी एम, एट पी एम में हम highway engineering जो सुबह सेशन होता है उसी का प्रैक्टिस सेशन करते हैं शाम को, तो ये प्रैक्टिस सेशन होता है। और अगर कभी-कभी हमें टाइम मिलता है या एक्सेस टाइम होता है तो हम नाइन थर्टी या नाइन पी एम के आसपास, नाइन टू नाइन थर्टी के लगभग, ये हम इसके अंदर मिक्स्ड सेशन ये हम कंडक्ट करते हैं। तो सिक्स टू नाइन लगभग आप कह लीजिए कि स्पेशल क्लासेस हमारी होती हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, इसके लिए बस आपको Unacademy ऐप इंस्टॉल करनी है। उसके बाद वहां पर Sandeep Jyani यानी कि मेरी प्रोफाइल आप सर्च कर लीजिएगा। अगर इनवाइट कोड आपसे पूछे, इन फ्री सेशन को देखने के लिए कोई कोड पूछे, तो वो आपको यूज करना है S A N D double E P double one, ये आप यूज कर सकते हैं। तो आप इन क्लासेस को देख पाएंगे, तो इन पे आप अपडेटेड रहें। एक या दो सब्जेक्ट हमारे और बचे हैं, एस्टिमेटिंग तो चल ही रहा है, highway engineering ऑलरेडी चल ही रहा है। उसके बाद ट्रैफिक पढ़ना है, थोड़ा रेलवे का पोर्शन जो है जो हमसे पूछा जाता है, एकदम बिल्कुल डिटेल में भी नहीं जाना है हमें, लेकिन हाँ रेलवे से रिलेटेड जितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, चाहे वो डिज़ाइन वाले हों चाहे आपके ऑब्जेक्टिव वाले हों, वो सारे तो हम कवर करेंगे ही करेंगे, वो हम पढ़ेंगे। और फिर जो छोटे छोटे टॉपिक्स बचे हुए हैं जैसे ओपन चैनल फ्लो है, हाइड्रोलिक मशीन है, वो भी हम कवर कर लेंगे। देन मतलब इन सब प्रोसेस में आप ये कह लीजिए अक्टूबर मंथ मान लीजिए, then we will begin with something fresh, something new. जो अब तक आपने पढ़ा है उसको और एनहेंस कैसे करना है और प्रैक्टिस कैसे करनी है और इम्प्रूव कैसे करना है। हम सही पेस पर चल रहे हैं, अभी तो कोई नोटिफिकेशन भी नहीं आया है SSC का या <clears throat> अगर हम बात करें कि आपकी तैयारी की, तो अब तक हम civil engineering लगभग सारे मेजर सब्जेक्ट्स जो हैं वो कवर हो चुके हैं। अब तो छोटे-छोटे सब्जेक्ट्स जो हैं या छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं वो बचे हुए हैं जो कम इंपॉर्टेंट होते हैं, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि जिन पे अगर मेहनत तब करनी चाहिए जब हम सारा इंपॉर्टेंट पार्ट कर चुके हैं, क्योंकि उनसे आउटपुट इतना नहीं आता जितना अब तक जो हमने पढ़ा है उनसे आता है। तो पहले हमें उन पोर्शन पे फोकस करना चाहिए जिनमें इनपुट देने पर आउटपुट ज़्यादा हो। बाद में उन पोर्शन पे जब सब कुछ कवर कर लिया है तब हम छोड़ेंगे तो कुछ भी नहीं, फिर हम वो पोर्शन पढ़ेंगे। जी कौन से नंबर की क्लास है? एग्जैक्ट नंबर तो राजन सर बताएंगे। हंड्रेड्स के बाद ही चल रही है दोस्त, 108 या 9 कुछ ऐसी होगी, आप चेक कर लीजिएगा। ठीक है, अगर आप Civil 101 पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और अभी जो आने वाला टाइम है, मतलब आने वाले 15 दिन, इतना टाइम आपके पास है, इन 15 डेज या 15 नहीं 10 डेज मान के चलें आप, इन 10 दिन के अंदर आप जो भी अपने नोट्स अपडेट करने हैं, जो भी रिवाइज करना है, कुछ पेंडिंग क्लासेस हैं अभी तक क्लासेस नहीं देखी हैं, वो क्लासेस देख लीजिए, सारे काम निपटा लीजिए अपकमिंग 10 टू 15 डेज के अंदर अंदर। मतलब 10 डेज आप टारगेट लेके चलिए, 10 दिन में जितनी भी क्लासेस बची हुई हैं सारी आप एटलीस्ट देख तो लेंगे ही एक बार। और बहुत अच्छा होगा अगर रिवाइज कर लें या जो भी पार्ट आपके नोट्स के बचे हुए हैं वो भी आप उसको कवर अप कर लें। उसके बाद कुछ और दोबारा से नया शुरू होगा जिससे कि आप सारी चीज़ें रिवाइज कर पाएंगे जो आप तक आपने पढ़ा या अगर किसी ने कुछ भी नहीं पढ़ा, हर तरीके से वहाँ पे एक बार फिर से बूस्टअप होने वाली है चीज़ें, तो उस तैयारी के अंदर आप पीछे ना रह जाएं। इसके लिए ज़रूरी है कि अभी अगर आपको लगता है कुछ पेंडिंग रहा हुआ है तो वो सारा कवर अप करना शुरू कर दीजिए। 10 दिन एकदम पूरा दिन रात पूरे इंजीनियरिंग मोड में आ जाइए। इंजीनियरिंग मोड आपको पता है ना कौन सा होता है? इंजीनियरिंग मोड वो मोड होता है, याद करिए अपनी शक्तियों को, जब आप सेमेस्टर के एग्जाम में एक रात के अंदर सो जाते थे और अगले दिन सुबह सुबह उठ के आपका दोस्त जिसने पढ़ा है वो आपको पढ़ा देता था 2 घंटे के अंदर। उन 2 घंटे के अंदर भी आप सारा पेपर अच्छे से लिख के अच्छे मार्क्स भी ले आते थे। वो वाले मोड की बात, ठीक है। तो हाँ, अगर आपने खुद रात भर पढ़ के पूरा सब्जेक्ट पढ़ा तो और भी अच्छी बात है, लेकिन मैं तो आपकी एकदम अव्वल वाली जो शक्तियाँ हैं कि कुछ मिनट या कुछ घंटों में आप वो सब्जेक्ट जो है वो पूरा पढ़ के पास किया हुआ होगा, वैसे वाले मोड में आ जाइए, इतने एक्टिव वाले में कि अब तक जो भी पेंडिंग बचा हुआ है काम वो उस पेस से उस रेट से आराम से ख़त्म कर लीजिए। फिर हम दोबारा रिविजन्स पे आएंगे, टेस्ट आएंगे, उसके अंदर प्रैक्टिस सेशन आएंगे और थोड़े जो अब तक पढ़ा है उसको और कैसे कैसे फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। जैसे ड्राइविंग सीखते हैं तो ड्राइविंग में पहले बिल्कुल बेसिक सीखते हैं कि हाँ सही से कैसे ड्राइव करना है, फिर उसके बाद आप स्टंट्स पे आते हैं या जो एक्शंस हैं उन पे आते हैं कि हाँ ये ट्राई करें नहीं करें। वो कॉलेज की बात थी, अब कौन सा बुढ़ापा आ गया, ठीक है। अभी भी एनर्जी तो पहले से ज़्यादा ही होगी, एक्सपीरियंस पहले से ज़्यादा ही है।
हाँ सॉइल मैकेनिक्स भी पढ़ेंगे, क्यों परेशान हो रहे हो? सॉइल के लिए बहुत भावुक हो गए हैं आप। चलो करेंगे करेंगे, ठीक है दोस्तों। और कुछ आपके वैल्यूएबल कीमती सुझाव हैं वो आप कभी भी बता सकते हैं, और यहाँ बताना चाहें यहाँ बता सकते हैं। पर्सनली आपको बताना हो कि हाँ कोई और नहीं सुने ऐसा सुझाव है, पढ़ाई से रिलेटेड ही है, तो वो आप बता सकते हैं। टेलीग्राम, इंस्टा कहीं भी आप मैसेज करके आप वहाँ पे बता सकते हैं। Okay, thank you so much, take care, bye bye, और मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में। 12 बजे अभी सॉइल मैकेनिक्स की Unacademy सब्सक्रिप्शन मॉडल पे क्लास है, और फिर उसके बाद शाम को 6 बजे से हमारी प्रैक्टिस सेशन जो है ये हैं। Thank you so much, take care, bye bye.